ये है Samsung Galaxy Fit 3 नया Fitness Band. देखते रहिए। तो ये है सैमसंग का नया fitness band Samsung Galaxy Fit 3। ये जो Fitness Band है इसे सैमसंग ने साइलेंटली लॉन्च किया है। चलिए मैं आपको इसकी अनबॉक्सिंग करके बताता हूँ। तो बॉक्स के अंदर Fitness Band को इस प्रकार से पैक किया हुआ है। अब ये तीन एक्साइटिंग कलर ऑप्शंस में अवेलेबल है। मुझे ये वाइट कलर वेरिएंट मिला हुआ है जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग लुक के साथ में आता है। इसका जो स्ट्रैप है मैं फील कर पा रहा हूँ कि इसकी जो क्वालिटी है बहुत ही बढ़िया है। अगर आप ये खरीदेंगे, आप जब इसे पहली बार अनबॉक्स करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है। और ख़ास करके अगर आप बकल की तरफ ध्यान दें तो इसका जो design है ये अलग है। और ये जो Fitness Band है ये देखिए नीचे से ये इस प्रकार का दिखता है। इसमें यहाँ पर एक ही बटन दिया हुआ है और I think इसमें माइक्रोफोन भी है, लेकिन मैं ये चेक करने वाला हूँ। देखते हैं कि इसके अन्य features क्या है। ये देखिए, ये है इसका चार्जिंग पॉइंट्स और यहाँ पर ये दो बटन्स आप देख रहे हैं। ये देखिए, ये जो बटन्स है इसे प्रेस करते ही ये जो स्ट्रैप है ये आसानी से रिमूव हो जाएगा। तो इन केस अगर आपको स्ट्रैप को रिप्लेस करना है तो आसानी से आप कर पाएंगे। इसके अलावा बॉक्स में बॉक्स पैकिंग काफ़ी यूनिक प्रकार की है। ये देखिए, ये है इसका चार्जिंग डॉक। अभी जो डॉक है थोड़ा सा अलग है कंपैरेटिवली, जो कि हमने दूसरे Fitness बैंड्स में देखा था। तो इसे बेसिकली आपको मैच करना है। ये मैग्नेटिक है, ये देखिए चिपक जाएगा और इस प्रकार से इसमें जो बैटरी है उसे आप चार्ज कर पाएंगे। इसके अलावा बॉक्स में आपको नेचुरली एक यूज़र मैनुअल बुकलेट मिलने वाला है, प्लस अन्य बुकलेट्स, वारंटी कार्ड और ये है क्विक स्टार्ट गाइड। तो जो बटन है इसे प्रेस करके अगर आप होल्ड करेंगे तो इस प्रकार का आपको ऑप्शन दिख जाएगा। एक बढ़िया सा एनिमेशन भी आपको दिखने वाला है और बाय डिफ़ॉल्ट ये इंग्लिश लैंग्वेज पर सेट है। और अब मुझे जो गैलेक्सी wearable एप्लीकेशन है स्मार्टफोन पर इंस्टॉल करना है और फिर मैं इसके साथ में कनेक्ट कर पाऊँगा। क्वालिटी इसकी काफ़ी बढ़िया है। ये मेटालिक बॉडी के साथ में आता है, नीचे प्लास्टिक मटेरियल यूज़ किया गया है, प्लस इसमें सेंसर्स भी दिया हुआ है। फिनिशिंग बहुत ही बढ़िया है। प्राइसिंग के हिसाब से मुझे लगता है कि काफ़ी इंप्रेसिव डील है। लेकिन देखते हैं कि इसके जो अन्य features है वो क्या है। देखिए, इस प्रकार का एनिमेशन आपको मिलने वाला है। तो इंस्टॉलेशन करते समय आपको ये जो Galaxy Fit 3 प्लगइन है इसे भी आपको इंस्टॉल करना है। अगर आप सैमसंग के डिवाइसेस यूज़ नहीं कर रहे हैं तो आपको एडिशनल सॉफ्टवेयर जो है वो भी इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो इसका जो इंस्टॉलेशन प्रोसेस है ये वैसा ही है जैसा कि सैमसंग के प्रीमियम लेवल के स्मार्ट वॉचेस पर आपको मिलता है। तो आपको बेसिकली सेट करना है किस हाथ पर आप इसे पहनने वाले हैं और ऑलमोस्ट सेटअप हो चुका है। तो फिलहाल मैंने सेटअप कर दिया है और ये देखिए, ये है इसका डिफ़ॉल्ट वॉच फेस जो कि अच्छा है। इनफैक्ट इससे बढ़िया वॉच फेसेस आपको एप्लीकेशन के ज़रिए मिल जाएंगे। इसके अलावा ये देखिए, ये है क्विक सेटिंग के ऑप्शंस और ये है मेनू ऑप्शंस, जो इंटरफेस है काफ़ी अच्छा है, काफ़ी स्मूथ है। तो यहाँ पे देखिए ये है नोटिफिकेशंस, यहाँ पर आप नोटिफिकेशंस पढ़ पाएंगे, आपका जो हेल्थ स्टेटस है उसके बारे में जानकारी, प्लस यहाँ से आप जो फिजिकल एक्टिविटीज़ है उसे रन कर पाएंगे। ये स्लीप को भी ट्रैक करता है। ये जो Fitness Band है काफ़ी बढ़िया है और आपको ये काफ़ी कंफर्टेबल एक्सपीरियंस देने वाला है। इसके साथ में आप सो सकेंगे और काफ़ी कंफर्टेबल रहेगा। नीचे देखिए हार्ट रेट जो ऑप्शन है, सेंसर्स, ये देखिए अब ये काम कर रहा है। ये तभी काम करते हैं जब आप इसे पहनते हैं, तो ये डिटेक्शन के साथ में आता है। ये देखिए जैसे मैं इसे पहनता हूँ अब ये एक्टिवेट हो गया है और जैसे मैं इसे निकालता हूँ ये बंद हो जाता है। और ये है वेदर का ऑप्शन, अगर आप चाहें तो इसे ऐड कर सकते हैं। कैलेंडर का भी ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है, इवेंट्स का, मीडिया प्लेबैक, प्लस ये है हार्ट रेट, ये वुमेंस के लिए, और अन्य टाइल्स आप ऐड कर सकेंगे। और ये जो बटन है इसे डबल प्रेस करने से जो एक्टिविटीज़ है वो लिस्टिंग आपको मिल जाएगा। मेनू ऑप्शंस इसमें से आप सेलेक्ट कर सकते हैं, बहुत सारे एक्टिविटीज़ को ये ट्रैक कर सकता है। और अगर आप इसे एक बार प्रेस करेंगे तो बेसिकली ये इस स्क्रीन पर आने वाला है। ये है डिफ़ॉल्ट होम स्क्रीन। तो ये जो एप्लीकेशन है इसके ऊपर देखिए इतने ऑप्शंस अवेलेबल है। वॉच फेसेस, यहाँ से आप एडिशनल वॉच फेसेस को डाउनलोड कर पाएंगे। जैसे कि मैंने कहा बहुत ही इंटरेस्टिंग टाइप के वॉच फेसेस आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। और ये जो लुक एंड फील है काफ़ी हद तक चेंज करने वाला है। ये देखिए काफ़ी इम्प्रेसिव लेवल के वॉच फेसेस। हर दिन अगर आप चाहें तो एक नया वॉच फेस को इंस्टॉल कर सकते हैं। मैं इनमें से कोई एक अच्छा सा वॉच फेस, फॉर एग्जांपल ये मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है तो मैं इसे ऐड करता हूँ और ये अब वॉच पर इंस्टॉल हो जाएगा। तो अब जो वॉच फेस है ये इंस्टॉल हो चुका है और यहाँ पे देखिए ये है वॉच फेस। काफ़ी अमेजिंग लग रहा है इस वाइट Fitness Band पर। वैसे मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहता हूँ, टैप एंड होल्ड। तो यहाँ से इस प्रकार से आप ये जो वॉच फेसेस है इन्हें भी आप चेंज कर पाएंगे। ये देखिए इतने सारे डिफ़ॉल्ट वॉच फेसेस के साथ में आता है, ये भी अच्छा है और ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है। ये देखिए मैं फ़िलहाल ये वाला सेलेक्ट करता हूँ, काफ़ी बढ़िया लग रहा है। मैं सेटिंग के ऑप्शन में जाता हूँ और यहाँ पर मैं एक चीज़ चेक करने वाला हूँ डिस्प्ले में, और यहाँ पर ऑलवेज ऑन का ऑप्शन दिया हुआ है जो कि अच्छी चीज़ है। वैसे ये एमोलेड डिस्प्ले है और एमोलेड डिस्प्ले डेफिनेटली एक बढ़िया सा एक्सपीरियंस आपको देता है। जो डिस्प्ले की क्वालिटी होती है एमोलेड की वो काफ़ी बढ़िया होती है और उसके कारण जो एक्सपीरियंस है वो भी एक तरह से एनहेंस हो जाता है। तो डेफिनेटली एमोलेड एक बढ़िया ऑप्शन है इस पर, इस प्राइस में। और इसमें ऑलवेज ऑन का भी ऑप्शन दिया हुआ है। तो ये है ऐप स्क्रीन। यहाँ पर जितने भी एप्लीकेशंस आप देख रहे हैं ये बेसिकली वॉच पर है, इन्हें आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं, पोजीशन चेंज कर सकते हैं। तो बहुत ज़्यादा कस्टमाइजेशन ऑप्शंस आपको मिलता है। ये है टाइल्स का ऑप्शन। तो ये ऑप्शंस भी आप जो मैंने आपको दिखाया था वॉच पर, ये देखिए इस प्रकार का ऑप्शन आपको वॉच पर दिख रहा था। तो इसे भी आप यहाँ से ये जो एप्लीकेशन है इसे यूज़ करके सेट कर सकते हैं। इनकेस जो वॉच या फिर ये जो Fitness Band है इसके ऊपर अगर आप सही तरीके से नहीं कर पा रहे हैं, आसानी से नहीं कर पा रहे हैं, तो जो एप्लीकेशन है इसे यूज़ कर सकते हैं। क्विक पैनल का ऑप्शन है, ये अगेन जो क्विक सेटिंग है इसमें उसके लिए दिया हुआ है। तो बहुत ज़्यादा कस्टमाइजेशन आप आसानी से जो एप्लीकेशन है इसे यूज़ करके कर पाएंगे। ये जो Fitness Band है इसके ऊपर कितना बैटरी बचा हुआ है उसके बारे में जानकारी भी आपको यहाँ से मिल जाएगा। प्लस एडिशनल सेटिंग्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगे जो कि दूसरे वॉचेस या फिर फिटनेस बैंड्स पर भी आपको मिलता है। ऑलवेज ऑन ऑप्शन जो है इसे आप सेटअप कर सकते हैं, टच स्क्रीन टू वेक और भी बहुत सारे ऑप्शंस हैं। आपका जैसा रिक्वायरमेंट होगा उसके हिसाब से आप इसे सेट कर सकते हैं। अब इसमें बिल्ट इन स्पीकर नहीं है और बिल्ट इन माइक्रोफोन भी नहीं है, तो ज़्यादा से ज़्यादा आपको कॉल अलर्ट्स के बारे में जानकारी मिलेगी, मतलब कि वाइब्रेशन के माध्यम से, और ऑफ कोर्स आप इसके साथ में कॉलिंग नहीं कर पाएंगे। तो ये बेसिकली फिटनेस एक्टिविटीज़ को ट्रैक करता है, वॉच की तरह काम करता है, एंड जो स्मार्ट features है मतलब कि नोटिफिकेशंस, अलर्ट्स, वो सारी चीज़ें आपको इस पर मिलता रहेगा। और इनकेस अगर कोई फर्मवेयर अपडेट होगा तो यहाँ से आप कर पाएंगे। तो इस Fitness Band के साथ में मैंने एक छोटा सा रन किया था जो कि मैं यूजुअली करता हूँ। एक इंटरेस्टिंग चीज़ इसकी ये है कि जब आप इनमें से कोई भी एक एक्टिविटी सेलेक्ट करते हैं और एक्टिविटी के दौरान अगर आप रुक जाते हैं तो जो एक्टिविटी ट्रैकिंग है ये पॉज हो जाता है, और जब आप मूवमेंट करना शुरू करते हैं तो जो एक्टिविटी ट्रैकिंग है ये फिर से आपकी जो एक्टिविटी है उसे ट्रैक करना शुरू करता है। तो ये देखिए, ये है मेरा एक्टिविटी रिजल्ट्स। फिलहाल अभी तक 4359 स्टेप्स हो चुके हैं और बैटरी लाइफ की अगर बात करें तो 53 था, अब ये 49 पे पहुंच गया है। तकरीबन 4% ड्रॉप हुआ है एक्सरसाइज ट्रैकिंग के दौरान। अब देखिए, आपका जो स्मार्टफोन है उस पर भी आपको सैमसंग हेल्थ करके जो एप्लीकेशन है उसे इंस्टॉल करना पड़ेगा और ये ऑटोमेटिकली सिंक करेगा जो वॉच है इसके साथ में या फिर जो Fitness Band है इसके साथ में। और यहाँ पे देखिए मेरा जो एक्टिविटी है उसके बारे में जानकारी, और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसने मैप ट्रैकिंग भी किया हुआ है। वैसे जो Fitness Band है इसमें जीपीएस नहीं दिया हुआ है, लेकिन ये जो मैप डेटा है, क्योंकि जो फ़ोन है ये मेरे साथ में था तो इसने जो Fitness Band है इसने जीपीएस डेटा भी लिया हुआ है, ट्रैक किया हुआ है, ये देखिए फ़ोन के ज़रिए बेसिकली। और यहाँ पर आपको पूरा डिटेल्स मिल जाएगा आपका जो फिजिकल एक्टिविटीज़ है उसके बारे में। वर्कआउट डिटेल्स में अगर मैं जाऊँ तो ये देखिए 3579 स्टेप्स। वैसे देखिए जो स्टेप काउंट है ये इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होता है, बहुत सारे लोग इसके पीछे लगे रहते हैं कि स्टेप काउंट जो है ये एकदम एक्यूरेट होना चाहिए। अब देखिए जितने भी ये फिटनेस बैंड्स होते हैं या फिर स्मार्ट वॉचेस होते हैं, ये आपके हैंड मूवमेंट के बेसिस पर आपका जो स्टेप काउंट है उससे डिटेक्ट करते हैं, ना कि एक्चुअली आपका स्टेप काउंट के बेसिस पर। तो कंसिस्टेंसी के लिए देखिए, एक्यूरेसी के लिए मत जाइए। तो यहाँ पर 3500 के आसपास स्टेप काउंट मुझे ये जो Fitness Band है इसके साथ में मिला हुआ है। और ये जो स्टेप काउंट आप देख रहे हैं 3159, ये मेरे पास जो स्मार्ट रिंग है उसके ज़रिए आया हुआ है। काफ़ी नज़दीक है, एक्सेप्टेबल है एक्चुअली ये रिजल्ट। नंबर अगर आप देखें तो काफ़ी डिफरेंस है 450 के आसपास, लेकिन वो इतना मायने नहीं रखता है एज लॉन्ग एज आपको कंसिस्टेंट रिजल्ट्स मिलते हैं। और मेरे पास स्मार्ट शूज़ भी है तो उसके साथ में भी मैंने ट्रैकिंग किया था। जो शू है वही ट्रैकिंग करता है, तो बेसिकली रनिंग शू है। और यहाँ पे देखिए उसका जो एक्टिविटी है उसके बारे में जानकारी भी यहाँ पे दिया हुआ है। अब हर एक जो डिवाइसेस है ये आपको अपने नज़रिए से इनपुट्स देने वाले हैं, उन्हें समझना बहुत ज़रूरी है, ना कि एक्यूरेसी के पीछे भागना। ये जो Fitness Band है इसका वजन है 36.8 ग्राम्स के आसपास और इसमें ब्लूटूथ 5.3 टेक्नोलॉजी यूज़ किया गया है जो कि काफ़ी बढ़िया है, एफिशिएंट है और पावर सेविंग भी है। ये फ्री RTOS रन कर रहा है आउट ऑफ द बॉक्स। इस पर एमोलेड डिस्प्ले यूज़ किया गया है, 256 by 402 pixels resolution, 16 million colour depth है, काफ़ी बढ़िया डिस्प्ले है। 16 MB, GB नहीं है, MB मेमोरी है और 256 MB स्टोरेज स्पेस दिया हुआ है। इसमें एक्सेलरोमीटर है, barometer, gyro, optical heart rate sensor और लाइट सेंसर दिया हुआ है। बैटरी कैपेसिटी 208 mAh की और इसका जो टिपिकल यूसेज है ये है तकरीबन 13 डेज़ का, लेकिन मेरा जो यूसेज है उसके हिसाब से मुझे तकरीबन 10 डेज़ का बैटरी लाइफ मिल जाएगा। अगेन डिपेंड करता है कि आप इसे किस तरीके से यूज़ कर रहे हैं।
इस प्रोडक्ट का प्राइसिंग है four thousand nine hundred and ninety nine rupees. Link मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है।